इतना Real दिखने वाला पेड़ इतनी आसानी से बन गया यार।
जो Janmashtami.
Janmashtami में हर सजावट में आपके बहुत काम आने वाला है। Hi guys, welcome to question bank craft. चलो आज बनाते हैं एक इतना कमाल का पेड़। तो आज हम अपने भगवान krishna का सबसे प्रिय पेड़ कदम बनाने वाले हैं और आज का भी आइडिया आपको हमेशा की तरह बहुत पसंद आएगा। आपको यकीन ही नहीं होगा कि घर के सामान का यूज़ करके इतना Real दिखने वाला पेड़ हमने तैयार कर लिया। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले कार्डबोर्ड के ऊपर आपको दो सर्कल्स ड्रॉ करने हैं, वन एंड टू, और बस इनको ड्रॉ करने के बाद अच्छे से कट कर लो। कट करने के बाद फेविकॉल की मदद से मैं इनको आपस में जॉइन करूँगी। अब इसके बाद ये जो एजेस हैं जो नज़र आ रहे हैं इसको कवर करना तो ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर को अप्लाई कर दिया। अब चलिए पेड़ का बेस बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैं ब्राउन पेपर ले रही हूँ। यहाँ पे आप कोई नोटबुक का यूज्ड पेपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं या न्यूज़पेपर भी ले सकते हो। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे ये पेपर टेप ली है जो काफ़ी मजबूत है, तो इसकी मदद से मैं इसको सिक्योर कर रही हूँ। वैसे आप इसकी जगह पे ना नॉर्मल पेपर की एक स्ट्रिप ले लेना, उस पर फेविकॉल लगा के डायरेक्ट उसको गोल गोल घुमा देना, वो भी बहुत मजबूती से इसको चिपका देगा। अब यहाँ पे इसके ऊपर मैं एल्यूमिनियम फॉइल की मदद से इसको कवर कर रही हूँ। पेड़ का पूरा एक प्रॉपर लुक हम देने वाले हैं, इसकी सारी टहनियाँ बनाएंगे और इसके लिए यहाँ पे मैंने एल्यूमिनियम फॉइल के रोल का यूज़ किया है, जो सबके घर पे यूँ ही मिल जाता है। और मुझे तो लगता है एल्यूमिनियम फॉइल, ईयरबड के बॉक्सेस, ये सब मैं सिर्फ craft बनाने के लिए ही ख़रीदती हूँ, मेरे को ऑनेस्टली ऐसे ही लगता है। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से कवर कर चुकी हूँ, बेस तो चलो इसका तैयार हो गया। अब इसके बाद नीचे से ना इसको एकदम ऐसे फ्लैट कर देना ताकि जब चिपकाओ तो ये डगमगाए नहीं, एकदम सीधा रहे। जो ये हम टहनियाँ बना रहे हैं ना, इनको जोड़ना काफ़ी ज़्यादा आसान रहेगा। बस यहाँ पे आपको कोई भी स्ट्रॉन्ग ग्लू लेना है। मैं प्रेफर करूँगी कि अगर आपके पास ग्लू गन है तो बहुत अच्छा है, बट अगर नहीं है तो यहाँ पे आप फेवी बॉन्ड वगैरह यूज़ करना, वो ग्लू काफ़ी पक्के रहते हैं और इन चीज़ों को काफ़ी मजबूती से चिपकाते हैं। वैसे ना गाइज़, ये हमारा कदम पेड़ काफ़ी ज़्यादा स्पेशल रहेगा। इसको आप कोई भी आपको वृंदावन गांव वगैरह सजाना हो, गांव की झांकी होती है ना इतनी प्यारी सी, उसमें तो ये एकदम चार चांद ही लगा देगा। बाकी अगर जैसे मैं अलग-अलग तरह की बहुत सारी डेकोरेशंस आप लोगों के लिए लेके आने वाली हूँ, और ये तो अभी के लिए सरप्राइज़ है, जैसे जैसे वीडियोज़ आएगी आपको सब पता चलता जाएगा। तो उसमें मैं इस पेड़ का बहुत तरीक़ों से इस्तेमाल आपको दिखाने वाली हूँ, मैं बहुत सारे वीडियोज़ लेके आऊँगी। तो यहाँ पे देखो इस तरीके से ना मैंने टिश्यू पेपर से जो जो जॉइंटेड हिस्सा था वहाँ पे कवर कर दिया, ताकि ये एकदम ऐसे दिखे नहीं कि हमने अलग से कुछ चीज़ों को जोड़ा है। अब इसके बाद मैं इसके ऊपर ब्राउन एक्रेलिक पेंट से पेंट कर रही हूँ। पेंट के अंदर थोड़ा सा फेविकॉल मिक्स कर लेना, वो और ज़्यादा अच्छा लुक देगा इसको।
और बस इसके बाद मैं इसको बेस के साथ यहाँ पे जोड़ दूँगी। अब यही करते करते मेरे दिमाग में एक और आइडिया आया था तो मैंने वो भी एग्जीक्यूट किया। यहाँ पे मैंने और इस तरीके के रोल्स बनाए और उसको मैंने नीचे लगा दिया। जैसे ज़मीन से पेड़ की जड़ें निकलती हुई दिखती है ना, बिल्कुल वैसा ही लुक मुझे इसको देना था, क्योंकि ये एकदम बहुत सुंदर लगता है कुछ इस टाइप का। तो मैंने एकदम इसको वैसे ही पेंट किया है। गाइज़ अगर आप लोग को याद हो तो हमने पहले भी एक कदम पेड़ बनाया है और उसको बनाने का मेथड एकदम ही डिफरेंट था और यूट्यूब पे फर्स्ट हमारा ही चैनल था जिसने कदम पेड़ के कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया। बाद में हालांकि बहुत लोगों ने कॉपी कर लिया, बट कोई बात नहीं, ओरिजिनल तो ओरिजिनल ही है। अब यहाँ पे मैं इस तरीके से ना पेपर को स्टिक कर रही हूँ, जिसके ऊपर मैं इसको पेड़ का लुक देने के लिए कुछ अलग ही चीज़ यूज़ करने वाली हूँ और वो ही है हमारे आज के वीडियो का ट्विस्ट। तो गाइज़ अब इसके बाद आपको क्या करना है, जो फोम होता है ना, जो हम सबके पास घरों में यूँ ही अवेलेबल मिल जाता है, मैं उसका यूज़ करने वाली हूँ। सबसे पहले फोम के मैं एकदम ऐसे पतले पतले लेयर्स में कट करूँगी इसको और उसके बाद मैं इसको छोटे छोटे पीसेस में ऐसे इकट्ठा करके डिवाइड करते जाऊँगी। और मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको यूज़ किया, मतलब एक बोल भर के मैंने फ़ोम यूज़ किया होगा, तो ये एकदम ओरिजिनल पेड़ वाला लुक दे रहा था। और ना गाइज़ आप लोग को बिलीव नहीं होगा, ये आइडिया बहुत ईजी है। आप लोग को अगर आपने एकदम से लास्ट का आउटकम जो है मैंने जो स्टार्टिंग में शो किया वो देखा होगा ना, तो आपको लगेगा ही नहीं कि यार ये फ़ोम से बनाया है, मतलब कोई घर की चीज़ से बनाया है। अब यहाँ पे आप अक्रेलिक कलर्स भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं पोस्टर कलर्स का यूज़ करूँगी क्योंकि इसको फ़ोम पे यूज़ करना ज़्यादा इजी रहेगा। यहाँ पे मैंने इसके अंदर पानी मिक्स किया है, आप पानी अपने अकॉर्डिंग मिक्स कर सकते हो, ज़्यादा भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। और बस इसके बाद हाथों से जैसे नॉर्मली हम आटा गूँथते हैं वैसे आपको इसको मिक्स करना है। सारे के सारे फोम के टुकड़े अच्छे से कलर हो जाने चाहिए। और यहाँ पे ना ग्रीन के आप डिफरेंट डिफरेंट शेड्स यूज़ करना, जैसे ग्रीन में येलो मिक्स कर लेना, कभी ग्रीन में वाइट मिक्स कर सकते हो, लाइट ग्रीन, डार्क ग्रीन, अलग अलग शेड्स यूज़ करना। तो ये जैसे ही ड्राई हो जाएगा ये कुछ ऐसा सा लगेगा और मेरे हाथों का हाल तो आप देख ही सकते हो। एनीवेज़ अब यहाँ पे मैं इसको इन दो कलर्स में बनाने वाली हूँ। लाइट मैंने बना लिया बट मुझे बाद में और बनाना पड़ा था, ऑनेस्टली इतने से तो कुछ नहीं होने वाला। बस अब जल्दी से मैं इसको रेडी करती हूँ और इसको ड्राई करने के बाद हम अपने पेड़ के ऊपर लगाना शुरू करेंगे। तो ये दोनों ड्राई हो गए। अब यहाँ पे मैंने फेविकॉल अप्लाई किया है और उसके बाद मैं इसको ऐसे करके चिपकाते जाऊँगी। ऊपर ऊपर ना आपको फेविकॉल डालते जाना है और ये फोम के टुकड़ों को इस तरीके से चिपकाते जाना है। जैसे मान लो इतना आपने लगा लिया, अब इसके बाद इसके ऊपर ऊपर और फेविकॉल को अप्लाई करना और इसको ऐसे करके आप स्टिक करते जाना।
तो चलो मैं आपको एक बार दिखाती हूँ। जैसे मैंने इतना लगा लिया, अब इसके ऊपर ऊपर जो है मैं फेविकॉल को ऊपर से ऐसे टॉप से ही पूरा डाल दूँगी और उसके बाद जितने एरिया पे डाला है वहाँ पे मैं फ़ोम को और स्टिक कर दूँगी, तो ये काफ़ी मजबूती से चिपकेगा। अब यहाँ पे नीचे की तरफ मुझे इसको थोड़ा सा ग्रास का इफ़ेक्ट देना था, तो मैंने यहाँ पे भी फ़ोम ही यूज़ कर लिया। एंड फ्लावर्स का लुक देने के लिए थर्मोकॉल के बॉल्स का मैंने इस्तेमाल किया है। ये किनारे वाले हिस्से को हम एकदम वो सीमेंट वाला लुक देंगे, जिसके लिए मैंने ग्रे कलर यूज़ किया और इस पर ब्लैक पेंट से डिज़ाइंस बना दिए हैं। फाइनली janmashtami सजावट के लिए सबसे प्यारा, सबसे यूनिक हमारे krishna भगवान का प्रिय कदम पेड़ बनके तैयार है। काफ़ी ज़्यादा Real लग रहा है। इसको तो आप अपनी सजावट में जहाँ पे भी लगाओगे ना, ये तो एकदम चार चांद ही लगा देगा। तो इसी बात पे जल्दी से इस वीडियो को लाइक करो। इतना Real दिखने वाला पेड़ इतनी आसानी से बन गया यार। तो जल्दी से इसी बात पे सब्सक्राइब भी कर लो। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। So bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.